Hi everyone, welcome to Infinity Lectures। आज के इस वीडियो में हम नीड बेस्ड Scholarship के बारे में बात करने वाले हैं और इसके लिए स्कूल गोइंग स्टूडेंट या फिर अगर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, किसी भी डिसिप्लिन, किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन कर रहे हैं, आप सभी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इंजीनियरिंग वाले यहाँ पे एलिजिबल नहीं है। तो अगर आपको फिनेंशियल प्रॉब्लम है, आप अपनी ग्रेजुएशन नहीं कर पा रहे, स्कूलिंग नहीं कर पा रहे, तो उस केस में यहाँ पे इस Scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये नीड बेस्ड Scholarship है जिसके लिए आपको एलिजिबिलिटी कंडीशन फुलफिल करनी है, बाकी और कोई रिक्वायरमेंट्स नहीं है। सो अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या है और क्या एलिजिबिलिटी कंडीशन है, सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को एंड तक देखिएगा और हो सके तो वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। क्वालिफिकेशन के लिए आप इंडिया के सिटीजन होने चाहिए और जो आप स्कूलिंग कर रहे हैं या ग्रेजुएशन कर रहे हैं वो मुंबई या मुंबई सब अर्बन एरिया में लोकेटेड होने चाहिए, ठीक है। और लाइक आप क्लास इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हैं या ग्रेजुएशन जो कर रहे हो आप, वो किसी भी स्ट्रीम से हो सकता है, बट इंजीनियरिंग वाले, बी बीटेक वाले यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते हैं। एंड अभी करंट ईयर में आप एनरोल्ड होने चाहिए, ठीक है। लाइक 2022-23 सेशन में आप एनरोल्ड हो तो ही आप अप्लाई कर सकते हो। कई सारे अभी स्टूडेंट्स होंगे जो अभी एडमिशन नहीं लिए होंगे, तो जब आपका एडमिशन हो जाएगा तब आप अप्लाई करोगे, ठीक है। सो और कोई एलिजिबिलिटी कंडीशन रिक्वायर्ड नहीं है यहाँ पे अप्लाई करने के लिए। आप प्रीवियस ईयर में एटलीस्ट पास होने चाहिए, ठीक है। अगर आप फेल हो तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। बेनिफिट्स के लिए यहाँ पे आपको पार्शियली असिस्ट किया जाएगा। जो भी आपकी फ़ीस है उस फीस की हाफ फ़ी इस Scholarship के थ्रू पे की जाएगी। तो अभी आप क्लास इलेवेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो या ग्रेजुएशन कर रहे हैं, इस Scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आप एनरोल्ड होने चाहिए, ठीक है। और ये एक Private Scholarship है, ठीक है, तो कोई भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है, लेकिन आप नीडी हो तो ही अप्लाई करना, वरना आप यहाँ पे सेलेक्ट नहीं होगे, ठीक है। एंड अगर आपने ऑलरेडी किसी Scholarship के लिए अप्लाई किया है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो। सो डॉक्यूमेंट्स क्या चाहिए यहाँ पे, जो आपकी फैमिली है एंड जो आपका अकेडमिक बैकग्राउंड है वो कंप्लीट डिटेल आपको यहाँ पे देना है। प्रीवियस के मार्कशीट, जो भी आपका लाइक 2021-22 सेशन है उसकी जो मार्कशीट है जिसमें आप पास हुए हैं वो मार्कशीट आपको यहाँ पे देनी है। फैमिली इनकम प्रूफ एंड इसके अलावा uh, जो करंट ईयर की जो फी रिसिप्ट है वो देना है, ठीक है। तो यही डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है। एंड अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पे आपको ईमेल के थ्रू अप्लाई करना होगा। ईमेल एड्रेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उसके थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट रहेगी थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023, ठीक है। तो 2023 में जो थर्टी फर्स्ट जनवरी है वो आपकी लास्ट डेट रहेगी। तो अभी आपके पास बहुत टाइम है। अगर अभी आपने एडमिशन नहीं लिया तो एडमिशन का वेट करो, जब आपका एडमिशन हो जाता है तब आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो सिलेक्शन यहाँ पे आपके नीड के बेसिस पे होगा एंड जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है वो आप फुलफिल करनी चाहिए, ठीक है। तो नीड बेस्ड Scholarship है, अगर आपको ये Scholarship फेक लग रहा हो तो मैं इसका जो ऑफिशियल साइट है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वो आप एक बार चेक कर लीजिएगा अप्लाई करने से पहले, ठीक है। और कोई डाउट है आपको इस Scholarship से रिलेटेड आप कमेंट कर सकते हैं। एंड और भी Scholarship के बारे में जानने के लिए मैं Playlist डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी और जितने भी लेटेस्ट Scholarships आने वाली है सभी पे मैं आपको इन्फॉर्मेशन इसी चैनल के थ्रू दूंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। हो सके तो वीडियो को शेयर कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and take care.